इस स्ट्रॉ के टर्वाइन को बनाना बहुत ही आसान है। इसके लिए आपको थोड़ा सा तामबे का तार एक सक्त स्ट्रॉ, एक सुई और थोड़ा सा टेप दरकार होगा। पहले सक्त स्ट्रॉ का दो सम लंबा टुकड़ा काट ले और इसके बिलकुल दर्मियान से एक लंबी सुई से सुराख बनाए। सुराख थोड़ा डीला हो फिर थोड़ा सा तामवे का तार ले और इस तामवे के तार को एक लंबी सुई पर लपेट ले जिससे इसमें दो तीन लूप बन जाए ये एक तरह का स्टॉपर बनेगा इसके बाद तार को स्पिलर के सुराख में से पिरोएं अब इसके बाद में दूसरी तरह भी तार में एक लूप लपेट ले अब ये दोनों लूप स्टॉपर बन जाएंगे और इनके दर्म्यान में जो छोटा सा तार बचेगा उनमें ये स्टॉप का स्पिनर गोल गोल भूमेगा अब ये रहा आपका स्पिनर और इसका तार फिर बाकी मांदा सक्त स्टॉप का टुकडा लें और इसमें एक सुराख करें और इसमें इस तार को पिरोएं और थोड़ा टेप लेकर तार को स्टॉप के साथ जोड़ दें इस तरह से स्पिनर और फूकने वाला पाइप आपस में जुड़ जाएंगे ये देखें कि आपका स्पिनर तार पर आसानी से घूम रहा हो अब आप जब फूकेंगे तो आपका स्पिनर तेजी से घूमेगा आप चाहें तो दो पंकों की बजाए चार पंकों वाला स्पीनर भी बना सकते हैं इसमें भी फूकेंगे तो ये फर फर घूमेगा